जिस इस्थान पर गव मता को बांधा गया हो और गाय अपने बच्छडे को बच्छिया को जन्म देती हो उस इस्थान पर उसकी मिट्टी उसकी मरदा उस जगहा की रज जब मतान का मुर्क होता है दुकान खोली जाती है दुकान बनाई जाती है दुकान में कोई अगनी का प बच्चे को जनम दिया हो उस इस्थान की मिट्टी उस भूमी पर लेपन कर दी जाए तो जिंडगी में कभी संपदा की कमी नहीं हो सकती है। और वह भी देशी गाय, देशी बच्चों को जनम दे, अभी देशी नहीं, जर्सी नहीं, हो देशी बच्चडा हो, देशी ही गाये। जनम देती हो, गाये अपने बच्चिया को जनम देती हो, उस जगह की मिट्टी बड़ी प्रवल होती है। बड़ी प्रखर। प्रवल माता के खुर में से गोल ओचनी निकलती है हमारे। वो गोल ओचनी सफेद कलर की होती है। उसको आप एसे पटक देंगे तो बिलकुल ऐसा लगेगा जिससे लकडी है। पर वही गोल ओचनी को आप दूद में डाल देंगे तो चलना चालू कर देती है। उसको कहते हैं गोल ओचनी गोँंक में बढ़ना ने इसका इसका अन्पुराण में इसका बढ़ना जिस जगहा पर गाए बच्छडे को जनम दें बच्चिया को जनम दें और जनम देते समय पर गोमाता को जब कश्ट की अनग होती होती है। जो कश्ट जैसे एक नारी का कश्ट होता है वैसे ही गोमाता का कश्ट होता है। जो बच्छडा जनम देती है और बच्छडे को अपनी जिव्या से एक बार चाट लेती है। जनम देगा तो बच्छे को उठने में समय लगता है। और दुनिया में केवल एक गोमाता इसी है। कि गोमाता अपने बच्छे को जनम देती है जनम देने के कुछ देर बाद जब गोमाता के जिव्या से चाट लेती है। जब चाट कर खड़ा हो जाता। दुनिया में केवल एक गोमाता है। गवलोचनी ढूंडो हम यह नहीं करते कि तुम गवलोचनी जहां गिरी है उस रज का भी बड़ा मात्व है। अर्ताथ गायने जहां बच्छे को जनम दिया उस भूमी पर गवलोचनी पड़ी है। और वो गवलोचनी हमारे जीमन का अनद का नुभव करा देती है। नहीं कोई प्रइपर्टी आपने खरी दी है और उसमें कोई बेपार चालो करना चाहते हो, तो पहले गाए जहांपर बच्चडा बच्किया आपको जनम दिया हो, भले पेले दिया हो पर जमीन तो वही है रेश तो वही है वहां की मिटी का लेपन करने से वो सुक वो आनंद वो संपदा बढ़ जाती है यहां तक शिमहा पुरान की खता कती है, इसकन पुरान यहां तक कती है, कि मान लो कोई नया मकान आप बना रहे हो, और बास्तु वाले को दिखा दिखा कर बनाया है, तो भी उसमें कोई कमी अगर रे गई, क्योंकि आज बास्तु वाला नहीं बोलेगा, तो पंतर दिन बाद जिस वास्तु वाले से मकान बनाए, वो तो कि मैंने बढ़िया सब देखे रहता है, बनाया है, एक एक वास्तु के इसाब से बनाया, तुमने भले वास्तु के इसाब से बनाया, तुमने भले वास्तु के इसाब से बनाया, पर जितने वास्तु वालों को बलाओगे, वो बैस्ति के से निकालना तो पड़ेगा न को पर शिव महापुराण कहती है कि शंकर के पास आने के बाद कोई भय की बात होना ही नहीं चाहिए कुछ नहीं नहीं क्या तकलीप, क्या तश्ट अगर शंकर का नुमोदन कर रहे हो शिव का इस्मर्न कर रहे हो तो फिर सोचना नहीं है जो होगा संकर करेगा वो होगा अगर किसी व्यक्ति को चर्म रोग हो गया कुष्ट रोग हो गया चमडी सफेद पड़ गई रोग समाप्त नहीं हो रहा बढ़ते जा रहा है अवशदिया आपने बहुत कर ली तो तीन जगा की मिट्टी आपको फल प्रदान करेगा पहला सूरी कुंड की मिट्टी इसकंद पुराण सूरी कुंड कहां पर है तो कहा दतिया और जासी के बीच में सूरी कुंड निवास करता है उस सूरी कुंड की मिट्टी को लाकर जिस व्यक्ती को पुष्ट रोग हो गया हो शरीर की चमडी सफेट पड़ गई हो इसकंद पुराण करती है सूरी कुंड की मर्दा लगा लेने से पास से साथ दिन में रोग समाप्त होने लगता है मारत पर सूरी को सर्वदिक प्रियता क्या है सर्वदिक प्रियता सूरी को क्या क्योंकि सूरी तपता है तो उस तपन को मिटाने के लिए सूरी देउता कि शरीर पर गाये का घरत मला जाता जैसे शनी को तेल लगाया जाता है सूरी को घरत मला जाता है इसलिए सूरी कुंड का एक नियम है कि सूरी कुंड पर से गरा मिटी लेकर आते हैं शरीर पर लगाने के बाद जब शरीर का चर्म रोक समाप तो हो जाए सफेज चमड़ी अपने बापिस रंग में आ जाए तब आप जितनी कामना करकर आते हैं उतना घी उस सूरी कुंड के पास में डालना पड़ता है एक किलो दो किलो आदा किलो ड़ी सू गिराम पच्चीस गिराम पचास गिराम जो आपने कामना करी है उतना चड़ा रहा है पर वो घी घाय का होना चाहिए और उस गी का प्रयोग कोई नहीं कर सकता इसलिए आज भी इस कंड़ पुराण में तो किवल सूरी कुंड का वर्णन है गरत का वर्णन है पर इस ठान आज भी जासी और गतिया के बीच में जो सूरी कुंड विराजमान है आज भी वहाँ पर कुंड के पास में एक गी का गी ढाला जाता है पर उस गी का प्रयोग कोई दुनिया का व्यक्ति नहीं कर सकता जो करता है वो सरीर में फपोले पड़ जाते हैं और बाद में सड़ कर मर जाते घरते पर गंद नहीं गृत तीन जगह की मृदा जीव को सुक्का नुभाव कराती पहला सूरी कुंड महें श्री श्री श्रीवार नमस्माथुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपु